पाँच सौ उनतीस का vargmul कैसे निकालें अभी हम सीखेंगे। दोस्तों बिल्कुल आसान है। अभी हम दो दी गई संख्या के अभाज्य गुणनखंड कर देंगे। अभाज्य गुणनखंड करने के लिए आप जानते हैं अपनी अभाज्य संख्याओं से डिवाइड करना होगा। अभाज्य गुणनखंड यानी प्राइम फैक्टराइजेशन इंग्लिश में। देखिए दोस्तों, यहाँ पर सर्वप्रथम अपना दो से डिवाइड करके चेक करना है। दो से कौन सी संख्या डिवाइड होती है, यानी कौन सी संख्या में दो का भाग जाता है, वे संख्या जिनका इकाई अंक जीरो, दो, चार, छः, आठ इनमें से कोई हो, तो ये दो से डिवाइड नहीं होगी क्योंकि इनमें से है ही नहीं इसका इकाई अंक, तो क्यों चेक करना, नियम याद कर लो, ट्रिक से आपका काम हो जा रहा है। तीन की बात कर लेते हैं, यदि अंकों का योग करने पर तीन से विभाजित हो तो वो संख्या आपकी तीन से विभाजित हो जाएगी। इसका योग कितना आ रहा है, नौ प्लस दो ग्यारह प्लस पाँच सोलह, जो कि तीन से विभाजित नहीं है, मतलब ये तीन से भी विभाजित नहीं है। पाँच की बात कर लेते हैं, वह संख्या जिनका इकाई अंक क्या होना चाहिए, जीरो और पाँच होना चाहिए, तो इसका इकाई अंक जीरो और पाँच नहीं है, मतलब ये आपका पाँच से भी नहीं है। ऐसे करके आपने सात का चेक किया, सात से भी नहीं है। जब आगे चेक करते जाएंगे दोस्तों तो आगे की आपके अभाज्य संख्याएं कौन सी होती है वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर। आपके आगे की अभाज्य संख्या है दोस्तों ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, उनतीस। यहाँ पर ये आपका तेईस से विभाजित हो रहा है। पाँच सौ उनतीस में जब आप दोस्तों तेईस का भाग देते हैं तो तेईस दो कितना होता है, छियालीस, कितना आ गया छः, और इस नौ को यहाँ ले आए, कितनी बार चला गया, तीन बार, कितना आ गया उनसत्तर, माइनस किया कितना आ गया जीरो। दोस्तों जितनी बार आपका भाग गया ना वो इसके क्या लिखना है, नीचे लिखना है यहाँ पर। ऐसे समझ लो हमने तेईस का भाग दिया, पाँच सौ उनतीस में कितनी बार गया, तेईस बार। फिर हम तेईस में तेईस का भाग दें कितना, एक बार। तो पाँच सौ उनतीस के हमारे अभाज्य गुणनखंड क्या आ गए, ये तेईस गुणा तेईस। हमें क्या चाहिए दोस्तों, इसका अंडरूट का वैल्यू चाहिए, तो क्या होगा, बिल्कुल सिंपल है। दो समान संख्या का जोड़ा बनाया और प्रत्येक जोड़े में से इस संख्या को एक बार यहाँ लिख देना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपके पास केवल और केवल एक जोड़ा ही है, केवल एक पेयर ही है, तो अपना तेईस को यहाँ लिख दिया। यही आपका पाँच सौ उनतीस का vargmul है। अब ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। ऐसे ही अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर विजिट करें। अगले वीडियो में जल्दी फिर मिलते हैं।